हाई गाईज वेलकम बैक टो मैं चैनल आइम इक्ता और आज की वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ आपके साथ अपना नायका हॉल तो अभी रिसेंटली मैंने नायका से कुछ चीजे खरी दी हैं सेल के टाइम पर मैंने ये सारी चीजे खरीदी थी और कुल मिलाक के 5 प्रॉडक्स हैं तो चली स्टार्ट करते हैं उससे पहले अगर आप मेरी चैनल पर पहली बार आये हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लेना उसके बगल में छोटी सी बेल बुटन होगी उसको भी हिट क इस अबिशा कांसी लेड कर दिशा के ब्लॉड ट आपकी सेर्क चांसी टय से श किन पर बहुत ही अच्छी चल रही थी उस ताइम पर तो काफी अच्छे डिस्काउंट पर मुझे मिल गया so this is the concealer और मेरा जो shade है वो है 120 light और I think ये match कर रहा है मेरे skin tones से so next product है मेरे पास ये Blue Heaven का shimmer dust और इसके बारे में भी काफी positive reviews मैंने सुने है this is in silver color actually मुझे ये अपने eyeshadow और ये सब के नहीं चाहिए था क्योंकि मैं इतनी expert तो हूँ नी मेरे mind में कुछ portraits हैं जिनमें मैं ये जो shimmer है वो use कर सकती हूँ और guys अगर आपने मुझे instagram पे follow नहीं किया है अभी तक तो please follow कर लीजिए इसमें काफी सारे color थे guys मैंने जो choose किया है वो है silver ये काफी ज़ादा affordable भी है guys 95 rupees इसकी MRP है बट sale पे ये और भी सस्ता मिल गया था next product है हमारे पास again from maybelline this is maybelline fit me foundation matte poreless foundation ये tube form में है तो इसलिए मैंने इसको खरीदा और जो मेरा shade है वो है 128 warm nude और guys छोटी सी tube है तो मुझे बहुत अच्छा लगा काफी convenient है इसका जो MRP है वो 299 rupees है बट मुझे sale में ये बहुत अच्छे price में मुझे मिला and last product जो मेरे पास है वो है newly launched products guys मेरी नजर पढ़ गई इन पे तो मैंने जट से खरीद लिया सबसे पहला product तो guys ये है blue heaven का brow pencil and styler yes blue heaven ने अपने brow pencil भी launch कर दिया है finally and I am really impressed guys ये जो मैंने खरीदा है 150 इसकी MRP है but ये एक spoolie styler के साथ आता है you can see or retractable eyebrow pencil है angled pencil है जुसे की काफी easy apply होता है मैंने एक बार try करके भी देखा है it is long stay smudge proof and waterproof तो ये तो मैं इसका separate review करूंगी तब बताऊंगी कैसा है ये कैसा नहीं है इसमें दो sheets available है grey and brown तो काफी अची बात है कि उन्हें ब्लैक नहीं निकाल packaging is super cute super convenient देखो मैं इसको खोल भी चुकी हूँ क्योंकि मैं try करके देखना चाहती थी आप बिलीब नहीं करोगे इसका एक और वर्जन है but वो without उस पूली है लेकिन वो under 100 रुपीज है guys so this is great next and last product जो मैं आपको show करने पाली हूँ वो है यह Lakme Peach Milk Ultra Light Gel तो guys मैंने अपने चानल पे और रेड़ी Lakme Peach Milk Moisturizer का review किया हुआ है आप लोगोंने काफी पसंद किया उससे वो मेरी all time favorite moisturizer है मैं इसको daily basis पे use करती हूँ और Lakme ने finally अपना gel भी introduce कर दिया है you know guys Pondz ने अपना super light moisturizer निकाला फिर super light gel निकाला तो ऐसी कुछ मुझे लग रहा है concept इन्होंने अपना ultra light gel निकाला है तो मैंने अभी तक इसको use निकिया है actually मैं इसको use करके देखूँगी 15-20 दिन तक then उसके बाद मैं इसका separate review करूँगी अपने channel पर बताऊंगी अच्छी तरीके से कि यह कैसा है तो यह new launch product है and 150 इसका price है जो moisturizer है वो तो 100 रुपे काई गाई So guys that's it for today's video I hope आपको यह मेरा छोटा सा haul पसंद आया होगा इन में से कोई भी products के बारे में आपको जानना है तो please मुझे comment section में पूछ लेना और किस पे आप review चाहते हो वो भी मुझे comment section में बता देना यह video अच्छे लगे थोड़ी से helpful रहे तो please इस video को like share कर देना मैं आपको next video में जल्दी मिलूँगी तर तक के लिए goodbye, take care, love you